हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pariksha halt 247 में। जैसा कि आप जानते हैं, हम jssc cgl को टारगेट कर रहे हैं और jssc cgl के अंदर अगर पेपर टू में आपने खोरठा लिया है और रीजनल लैंग्वेज में खोरठा लेकर आप अपनी तैयारी को कर रहे हैं और अधिकारी बनने के सपने को आंखों में संजोए संजोए हुए आप अपनी तैयारी को कर रहे हैं, तो यहां पर हम खोरठा की पूरी तैयारी कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट सिलेबस को हम कवर करेंगे, सब कुछ कवर करेंगे, शानदार तरीके से कवर करेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा। यहां तक कि व्याकरण, गद्य संग्रह, पद्य संग्रह, नाटक, तो हम लोगों ने अभी एक मौनी फूल कविता संग्रह को खत्म किया है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यह हम लोग देख रहे हैं। एमसीक्यू चूंकि लंबा कविता संग्रह में इकतीस कविताएं हैं, तो हम लोग इसीलिए इसको पार्ट वाइज एमसीक्यू भी कर रहे हैं। आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा कि आप जाइए प्लेलिस्ट में और सारे पहले कविता को समझिए और कविता को समझने के बाद इस एमसीक्यू को केवल देख लीजिए, उसके बाद एग्जाम में आप बैठ जाइएगा फुल लेंथ टेस्ट लगा करके आप सारे क्वेश्चंस करके आइएगा। ये हमारा दावा है। चलिए आज हम एक मौनी फूल एमसीक्यू का पार्ट टू करेंगे, जिसमें कि हमने दस कविताओं को पहले कवर किया और अब दस के बाद से बारह कविताओं को आज पूरा कवर करेंगे और लास्ट पार्ट आएगा और उसमें एक मौनी फूल को हम क्या करेंगे, पूरा कवर कर लेंगे, उसको समझ करके भी और उससे रिलेटेड एमसीक्यू को करके भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने एमसीक्यू को। हम लोगों ने दस कविता तक के एमसीक्यू को देखा था। देखिए एमसीक्यू क्या है, अगर आप कविता को अच्छे से समझे हैं, अच्छे से अगर आपने सुना है, उसको देखा है, तो क्या होगा, कविता के जो लाइंस हैं उन लाइंस को भी दे करके पूछा जाता है कि बताइए यह कविता किस कविता संग्रह से लिया गया है, कौन सी कविता में यह इस लाइन को दिया गया है, यह कविता कौन से कविता संग्रह का कविता है, इसको लिखने वाले लेखक का नाम क्या है। तो यह सब कुछ आपको आप तभी कर पाएंगे जब आप बहुत अच्छे तरीके से कविता को समझे हैं, सारे उसके नाम को याद किए हैं। इकतीस कविता है, आप केवल सुन लेंगे तो आपको जब एमसीक्यू में पूछा जाएगा तो आपसे टिक हो जाएगा, यह हंड्रेड परसेंट सच बात है। चलिए जो अगला कविता है, ग्यारह नंबर का कविता है, पढ़वा छोवा सबके, यानी कि पढ़वैया छोवा सबके। आप जाकर के अगर कविता नहीं सुने हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, देखिए, फिर एमसीक्यू को लगाइएगा। देखिए इसमें क्या है कि time and tide way tide wait for none, कविता का नाम छाटा। देखिए कौन सा ऐसा कविता है जिसमें time and tide tide wait for none कहा गया या फिर लिखा गया है। तो अगर आपने सही से किया है कविता को तो आप आसानी से कर पाएंगे कि यह जो लाइन है वह पढ़वैया छौवा सबके कविता में दिया गया है। पढ़वैया छौवा सबके कविता को लिखने वाले लेखक हैं संतोष कुमार महतो जी, और यह किस कविता संग्रह के का कविता है, तो एक मौनी फूल का। यह इस तरह से कविता इस तरह से आपसे पूछा जाएगा एमसीक्यू।
इसके बाद यह पूछा जाएगा कि बताइए पढ़वैया छोवा सबके किस तरह का कविता है, उपदेशात्मक है, फंगाटी फिंगाटी है, व्यंग है, तंज है, किस तरह का है? तो आप बताएंगे कि यह उपदेश दे रहा है, कवि जी उपदेश दे रहे हैं बच्चों को कि आपको ऐसे करना चाहिए, आपको इस तरह से करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, वो करना चाहिए पढ़वैया स्टूडेंट्स को। आगे है जीवन एक उद्देश्य करा यह समय निर्णय। आप अगर कविता को सुने हैं तो कोई, मैं पहल फिर से बोल रहा हूं, किसी भी एमसीक्यू को लगाने में आपको परेशानी नहीं होगी। जीवन एक उद्देश्य करा यह समय निर्णय और उसके खातिर अभी करा ना कोई भय, कौन से कविता में दिया गया है? तो फिर से पढ़वैया छोवा सबके में, ठीक है। ठीक समये चुईला चुईल कटवा और रहो ने माथाई झाड़, मतलब यह किस कविता में है? फिर से पढ़वैया चोवा सबके, अगर आपने सुना है तो इसी तरह से पूछा जाएगा, कुछ है ही नहीं, ठीक है। अगला कविता है हमनिक परिपाटी, बारहवां नंबर का कविता है हमनिक परिपाटी, और यह भी एक उपदेशात्मक कविता है। इसमें कवि उपदेश दे रहे हैं लोगों को, किस तरह किसी बात को सिखा रहे हैं। देखिए इस कविता को आप सुने हैं तो एमसीक्यू तो कर ही लेंगे, फिर भी देख लीजिए किस तरह के एमसीक्यू पूछे जाते हैं। बेटी के दाएं बापेक, मतलब बेटी को शादी देने में बाप का जो जमीन है वो सब भी हाथ से निकल जाता है, तो यह हमने कविता में देखा था, अभी उसको समझने का टाइम नहीं है, तो अगर आपको समझना है तो जाइए वहां पर देखिए, अच्छे से समझाया गया है। बोलिए कौन से कविता में ऐसा लिखा गया है? तो हमनिक परिपाटी में अगर आप एक बार दो बार उसको सुने हैं तो आपको कभी भी आप गलत नहीं करेंगे। यह किस कविता में लिखा गया है, किस कविता का लाइन है? तो बेटी हमनिक परिपाटी, हमनिक परिपाटी एक मौनी फूल कविता संग्रह का एक कविता है। इसको लिखने वाले संतोष कुमार महतो जी हैं। इसके उपदेश, यह एक उपदेशात्मक कविता है। हो गया बहुत सारे एमसीक्यू यहीं पर। आगे देखिए, हमनी सभी खोरठा भाषी हकियों हकियों छोटो खाटो चासी, इस कविता में चासी माने क्या है? मैंने आपको नहीं बताया क्या कविता के अंदर बताया था ना? तो चासी मतलब खेतिहर किसान, सीधा सा बात है। चासी मतलब क्या? चास शहर, आवेजाइक या फिर आदत, क्या होगा, या फिर खेतिहर। तो आप अगर सही से किए हुए हैं कविता को तो आप जरूर कहेंगे कि इसका आंसर होगा खेतिहर। अगला क्या है? इस कविता में जो हमनी परिपाटी है, बताइए हमनी जो शब्द यहां पर है कौन कारक को इंगित कर रहा है, किस कारक को सूचित कर रहा है? बताइए कौन सा कारक है? हमनी। तो यहां पर यह है एक संबंध कारक, ठीक है। अगला देखिए, साधारण हमनिक भेष वेशभूषा, ई पंक्ति वेशभूषा के माने बतावा। बताइए इस पंक्ति में वेशभूषा का माने क्या है? क्या बढ़िया भूषा या फिर बड़का भूषा या फिर बेसी भूषा, क्या होगा? या फिर पहनावा ओढ़ावा। अगर आपने किया है तो वहां मैंने कहा था यस का मतलब वेशभूषा, पहनावा ओढ़ावा। अगला है कविता दलाल। यहां दलाल, वहां दलाल, हर जगह दलाल, मैंने कविता में बताया था। तो अगर आपने किया है तो फिर से मैं यही कहूंगा कि आप कर पाएंगे, सारे क्वेश्चंस कर पाएंगे, जैसा भी क्वेश्चंस आपसे दिया जाएगा आप उसे लगा लेंगे।
दालाल कहाँ कहाँ पावल जाहत, घारे बाहिरे हाटे बाटे टाइड़े टुकड़े। टाइड़ टिकुर मतलब क्या होता है मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, आपको अगर देखना है तो जाइए कविता में, वहां से सुनिए। स्कूले कॉलेजे मरघटे सब जगह आपको दालाल पाया, दालाल मिलेगा। अगला है कवि दालाल की की कहलत, मतलब कविता के अंदर कवि दालाल को क्या कहा है, एक सामाजिक खटमल कहा है। कविता में मैंने जिक्र किया है, जाइए देखिए। अगला है ये कौन रकम में कविता लागे, बताइए यह जो कविता है कि दालाल वाला, ये किस टाइप का कविता है, किस टाइप का कविता है आपको बताना है। यह भी एक उपदेशात्मक कविता है। कैसे? क्योंकि इस कविता में भी जो कवि जी हैं यानी कि संतोष कुमार महतो जी हैं, उन्होंने आपने आपने अगर कविता को सुना है तो लास्ट में उन्होंने कहा था कि अरे दलाल भाई लोग, आप लोग थोड़ा सा, अगर आपका काम है लूटना खसोटना, लेकिन थोड़ा सा समझ बूझ करके लोगों को दिल में दुख, मतलब दिल में दिल को दुखी करके, बहुत ज़्यादा दुखी करके, उसको लूट खसोट करके, उसके खून को चूस करके उसका श्राप को नहीं लीजिएगा। आप थोड़ा सा काम कीजिएगा, थोड़ा सा संभल संभल करके आप काम कीजिएगा ऐसा। तो यह भी एक उपदेशात्मक कविता है। अगला है रिझाई बुझाई समझे बुझे करिहा काज, यही जो मैंने अभी ऊपर में कहा कि ऐसे करके उन्होंने दलाल को भी समझाया है, तो यह एक उपदेशात्मक कविता है। तो बताते हैं रिझाई बुझाई समझे बुझी समझी बुझी करिहा काज, इस ये जो लाइन है कौन कविता से लिया गया है? सीधा सा बात है, दलाल से। अब अगला है दुनियाई पट पलट लो पुरनाचार। मैंने इस कविता को बहुत अच्छे से आपको समझाया था। तो इस कविता में जो पुरनाचार है उसका मतलब क्या होगा? पुराना चावल, चार दिन, पुराना रिवाज, या फिर इसका सवाल सभी होगा? नहीं, इसका जो सही जवाब है वह है पुराना चार, यानी कि पुराना रीति रिवाज, पुराना रिवाज, पुराना रिचुअल्स, मैंने कविता में कहा था ना। और यह जो कविता है वह इस कविता में दुनियाई जो है यह अधिकरण कारक है। कौन सा? यह एक अधिकरण कारक है। अच्छा, इस कविता में मैंने बताया था ना कि सगरे बदल भेल गाड़ी, सगरे बदल भेल गाड़ी, ये कविताएं सगरे के माने छाटा। बताइए, सगरे का मतलब चारों तरफ, हर समय, या फिर कोई नहीं, या फिर बैलगाड़ी। मैंने बताया था ना कि एक गाड़ी जैसा होता है, पीछे में आप उसमें बैलगाड़ी, काड़ा गाड़ी या फिर जो बोल, बोल सकते हैं। तो इसमें सगर का मतलब है बैलगाड़ी। गांव गुला हवो होई हवो है शहर, आ दालान भांगी बनई कोठा। बताइए इसमें भांगी का मतलब क्या है? तो भांगी मैंने बताया था ना, भांगी का मतलब तोड़ना, तो तोड़ करके। टीवी प्रचार, इसमें क्या है कि बहुत मतलब इंटरेस्टिंग कविता था, जाइए इसको सुनिए। अगर आप इसे सुनते हैं तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। कविता को अगर नहीं सुने तो जाइए सुनिए, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, कौन रोका है आपको। तो कवि के अनुसार कौन समय टीवी प्रचार बेसी भेल, कवि के अनुसार किस समय से टीवी का प्रचार हुआ? तो राजीव के शासनकाल से, राजीव गांधी के शासनकाल से, ऐसा कविता कवि जी कविता में कहे हैं, देखिए जाकर के। एखन तीन हांडिक पानी एगो हांडिक नहीं भरई। इस कविता में जो माँ है अपने तीन बेटों के बारे में कह रहा है कि मैं जब मेरा जब सवांग चलता था, मेरा जब शरीर चलता था, मैं जब अच्छे से काम काज कर पाती थी, तो अपने तीन बच्चों को खट खुट करके, परिश्रम करके, दिन रात मेहनत करके उन लोगों को आदमी बनाया, उन लोगों को अपने पैर पे खड़ा कराया और अपने से तीन लोगों का पेट भरा। लेकिन अभी वो तीन जो है अभी मेरा अकेले का पेट नहीं भर पाता है, ऐसा करके ये कविता था। तो अगर आपने नहीं सुना है फिर जाइए सुनिए। यह जो कविता है यह किस टाइप का कविता है? तो यह भी एक उपदेशात्मक कविता है, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, तीन हांडी पानी एगो हांडी नाय भरई, ये क्या है, ये क्या है बताइए। तीन हांडी पानी एगो हांडी नाय भरई, तो यह एक टाइप का पहेली है, ठीक है। आम पाकले मीठा और मानुस पाकले तीता, यह किस, यह क्या है? लोकोक्ति है, मुहावरा है, पहेली है या फिर कुछ नहीं। तो यह एक तरह का लोकोक्ति है, लोगों के बीच चलने वाला, कि आम पाकले मीठा, आम पाकले मीठा और मानुस पाकले तीता, तो लोगों के द्वारा यह आम बोलचाल में कहा जाता है, तो यह एक लोकोक्ति है। इसका मतलब क्या होता है, जाइए सुनिए। खुट खटी खुटी मानुस करला तीनों बेटा, आ कह हियो हमर ऊपर बीत रहल जेटा। ये कविता है। खटी खुटी शब्द क्या है, क्या है? क्रिया विशेषण है, विशेषण है, क्रिया है या फिर कोई नहीं। तो यह इस कविता के में जो यह खटी खुटी है यह एक क्रिया विशेषण को इंगित कर रहा है कि यह करके मैं अपने बच्चों को मानुस यानी कि आदमी बनाया, पैर पर खड़ा किया, ऐसा करके। अब क्या है, पेट बिगाड़े बूढ़ी और घर बिगाड़े बूढ़ी, इस यह किस कविता से लिया गया है? देखिए यह लिया गया है तीन हांडी पानी एगो हांडी नहीं भरई। अगला है जे रखकक से भक्कक, जो रक्षक है वही भक्षक है। अभी समाज में आप देख रहे हैं कि आप जिसको अपने घर की रखवाली करने के लिए दिए हुए हैं वही आपका घर का घर में चोरी करवा रहा है, ऐसा करके। तो यह एक यथार्थवादी कविता है जो सच्चाई है समाज की, जो अभी देश में, विदेश में, अभी जो हमारे राज्य में, अभी हमारे समाज में, अभी हमारे घर में जो चल रहा है, वो एक यथार्थवादी कविता है कि जो रक्षक है वही भक्षक है। इस कविता में जो कहा गया है कि घोराने बैगन खाई दिन मांझे, मतलब दिन दहाड़े घोराने ही बैगन खेत को खा जा रहा है। तो इसमें ये बताइए इस बात का समानार्थी कौन सा शब्द है? घोराने खेती खाई, खेत खाई गधा मार, मार खाई, खेत खाई गधा और मार खाई जोलाहा, उनकर थाने विक्रम राजा, गाय मरे जीव ले अब ब्राह्मण मरे जीव घीव ले। बताइए इसमें कौन सा समानार्थी है? तो सीधा सा मतलब है कि घोराने जो है, जिसको, जिसके लिए, जिसको हम लोग खेत से घेरते हैं, जिससे वही खेत को खा जा रहा है, तो घोराने खेती खाई इसका समानार्थी है। जे रखकक से भक्कक, ई बात के ऊपर सही उत्तर छाटा। कहता है जो रक्षक है वही भक्षक है, यह किस टाइप का बात है बताइए तो? यह एक सच्चा झूठ है, एक सच्चा झूठ है या फिर यह सही नहीं है? क्या यह सही नहीं है? जो रक्षक है अभी समाज में वो भक्षक नहीं है? क्या नेता, नेता जिसको आपने बैठाया अपने रक्षा करने के लिए, क्या वो आपका भक्ष, भक्षण नहीं कर रहा है? तो यह सही नहीं है क्या? तो यह गलत, मतलब ये बी नंबर तो नहीं होगा, सी नंबर भी नहीं होगा, डी नंबर भी नहीं होगा। इसका सही जवाब है यह एक सच्चाई है कि मैंने उसे रक्षक बनाया, लेकिन यह झूठ है कि वो रक्षक है, तो यह एक सच्चा झूठ है। ठीक है, अब आगे है मर्दानी। तो मर्दानी जो कविता लिखा गया है, ठीक है, इस कविता में कुछ लोकोक्ति के यूजेज हुए हैं, आप यहाँ पर देख लीजिएगा। और इसके पीडीएफ को आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिलेगा, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए और इसके पीडीएफ को डाउनलोड करके एक बार फिर से इसे रिवीजन कर लीजिएगा और कविता को देख लीजिएगा। हम लोग इसके बाद चारों कविता का जो संग्रह है एक एक करके अच्छे से कविता को समझेंगे और उसके बाद एमसीक्यू को करेंगे। हम लोगों ने गद्य संग्रह में बहुत सारे पार्ट कर लिए कवर, उसको भी जल्दी जल्दी कवर कर देंगे, आप टेंशन ना लें। नाटक में जाएंगे, नाटक कवर कर लेंगे। आप हमारे साथ बने रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन यहां से मिले। आपके लिए हम इतना मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, हर एक सब्जेक्ट का एक क्वालिटी कंटेंट आपको देने का हम 100% प्रयास कर रहे हैं और उस प्रयास में हम कितना सक्षम हैं आप हमें कमेंट करके बताएं। आगे देखिए कि ये जो मर्दानी कविता है इसमें है गंध बिना फूल आ गाछ बिना मूल, ये किस कविता से लिया गया है? तो मर्दानी से लिया गया। आप देखिएगा तो दो बार तीन बार दो बार सुनिए, आराम से समझ में आएगा और सब कुछ याद हो जाएगा। दादा के भरोसे कतारिक चास, यह क्या है? एक, एक लोकोक्ति है, लोगों के बीच में कहा जाने वाला एक आम बोलचाल में कहा, अरे तुम्हारे अपने अपना अपना तो कुछ है नहीं, दादा के भरोसे तुम चले हो, मतलब, मतलब किसी के भरोसे, किसी के कमाई पर खाना खा रहे हो, मतलब अपना तुम्हारा क्या है, ये है। तो दादा के भरोसे कतारिक चास, अपना तुम्हारा क्या है, अपने मर्दानी, अपना पुरुषार्थ से तुम क्या कर रहे हो। अगर तुम अपना कर्तव्य नहीं निभा रहे हो, अपने पुरुषार्थ को नहीं दिखा रहे हो, तो तुम्हारा मर्दानी बेकार है। यही इस कविता में कहा गया है। परेक अर्जने नाकर पुठानी, मतलब दूसरे के कमाई पर, मैंने ऐसा सारा कुछ बताया है। आपको अच्छे से जानना है तो कविता को देखिए, जिन्होंने कविता अच्छे से समझा है उसको कोई दिक्कत नहीं होगा इन सारे एमसीक्यू में। परेक अर्जने नाकर फुटानी, ये क्या, ये क्या है? तो यह भी एक लोकोक्ति ही है, लोगों के बीच में, अरे दूसरे के कमाई पर फुटानी मत करो, अपना क्या है ये बताओ, ये ऐसा बोलचाल में, आम बोलचाल में बोला जाता है, तो यह एक लोकोक्ति है। करदानी कर बिना, करदानी बिना मर्दानी के सही माने क्या है? मनुष्य का पहचान जो होता है उसके काम से होता है, मनुष्य का पहचान उसके रूप से होता है, मनुष्य का पहचान उसके रंग से होता है, मनुष्य का पहचान उसके भेष से होता है। बताइए कौन सा इसमें सही है? मतलब करदानी बिना मर्दानी, इसका सही क्या है? तो कहता है मनुष्य का पहचान जो है उसके काम से होता है। मनुष्य के खातिर सबसे अच्छा क्या है? सबले बेस की बापे के नामे नाम, बेटा के नामे नाम, आपन नामे नाम या फिर ससुरारे के नामे नाम। बताइए ना, आप अगर किए हैं तो बताइए। इसका सही जवाब होगा अपने नाम से अगर तुम जाने जाते हो तो यही है उत्तम, यही है श्रेष्ठ, यही है सर्वोत्तम। तो अपने नाम को, अपने पहचान को अब बनाना का समय आ गया है।
सब जाग रहे हैं तू सोता रह, अरे किस्मत के हाथों किस्मत को थामे रोता रह। अगर आप ऐसा कर रहे हैं, सब कोई आपके, आप, आपके एक सीट को छीनने के लिए आपसे ज्यादा ज्यादा मेहनत कर रहा है, तो आपको भी करना होगा। हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। मर्दानी जो है एक भाववाचक संज्ञा है, ठीक है, भाव है, इसमें कुछ भाव छिपा हुआ है कि पुरुषार्थ है, भाववाचक संज्ञा है। आगे देखिए, हमें हको घर भतवा। तो घर भतवा का मतलब क्या होता है, मैंने कविता में बताया था ना कि घर भतवा का मतलब कि कुछ जो कि कुछ थोड़ा सा काम कर देता है और उसके बदले क्या होता है, उसे भरपेट खाना मिल जाता है, तो पेटे भाते काम करवैया है घर भतवा, ठीक है। और इसमें क्या है, आपसे क्या पूछा जा सकता है कि हमें हको भर घर, घर बतवा कौन कविता संग्रह का कविता है, एक मौनी फूल का। इस कविता को लिखने वाले लेखक का नाम बताइए, तो संतोष कुमार महतो जी। और जो भी बातें पूछी जाएंगी वो आप कविता को पढ़िए, आपसे बन जाएगा। अगला है सरस्वती माए के घर। सरस्वती माए के घर क्या था, विद्यालय था, जो अ, संतोष कुमार महतो जी खुद एक टीचर थे, तो वह अपने स्कूल के बच्चों को बताते हैं कि क्या क्या है इस तरह का। तो कहता है ये कविता का मूल विषय वस्तु क्या है, कवि अपन स्कूल के बारे लिखे। संतोष कुमार महतो सहायक प्रधानाध्यापक दधानी हाई स्कूल चंद्रपुरा है, अपन नाम कर पहल अक्षर से कविता लिखी। तो ये सब मूल विषय वस्तु है इस कविता का। अब देखिए पपीता खेती, यह देखा था ना आपने, उत्तम खेती मध्यम बान, नीच चाकरी भीख, नीच चाकरी भीख निदान। बताइए यह किस कविता में लिखा गया है, तो यह लिखा गया है पपीता खेती में कि आपको क्या करना है, सबसे उत्तम है खेती करना, नौकरी वगैरह मत कीजिए, खेती करिए, अपना खेती के साथ साथ और भी कुछ कीजिए, कुछ कुटीर उद्योग कीजिए, और भी जैसे कि उसमें बताया गया तो हॉर्टिकल्चर कीजिए, पशुपालन कीजिए, और भी है बहुत कुछ, पीसी कल्चर कीजिए, मछली पालन कीजिए, अपना आप अपना उद्यम खोलिए, अपना सब कुछ अपने दम पर, ठीक है। तो उत्तम खेती मध्यम बान, यह पपीता खेती में ऐसा करके कवि जी बताए थे। पपीता खेती में कवि मुख्य रूप से की कहे खोजहलत कि सरकार जो है सबको नौकरी नहीं दे सकती, खेती से मन न उचटावा और खेती उत्तम है और चाकरी नीच। तो ये सब कुछ पपीता की खेती में कहा गया था। अगला है हमनिक बोन झार संग नाता, तो 22वां नंबर का कविता है हमनिक बोन झार संग नाता। दोस्तों अगर आप हमारे साथ बने हुए हैं और इस सीरीज को अगर देख रहे हैं तो आपसे कोई भी एमसीक्यू पूछा जाएगा, आपसे जरूर बनेगा। आप अगर कंप्यूटर्स के क्वेश्चंस 20 में 20 करना चाहते हैं तो कंप्यूटर भी जाकर जरूर पढ़ें, उसके लेक्चर्स को देखें। आपको पूरे यूट्यूब पर अगर हमारे कंटेंट में कोई कमी होगी तो जरूर बताइएगा, और अगर कंटेंट में दम है तो भी आप जरूर उसको फॉलो कीजिए और आप 20 में से 20 क्वेश्चंस जरूर कर पाएंगे। उसके बाद हम मैथ्स भी करने वाले हैं और हम जो है जीके, जीएस ये सब के भी आपके साथ स्ट्रेटेजी शेयर कर रहे हैं। आप अगर झारखंड में या फिर किसी भी स्टेट का या ऑल ओवर इंडिया का कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं तो हम आपके साथ हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा जो ये इनिशिएटिव है या फिर आपके साथ जो हम इस तरह के कंटेंट को साझा कर रहे हैं ये आपके लिए बेहद उपयोगी है या नहीं। अब देखिए हमने एक बोन झार संग नाता क्या है, इस कविता का मूल भाव क्या है? पर्यावरण सुरक्षा, संतुलन बनाए रखने का, या फिर जड़ी बूटी से दवाई, तो यह जड़ी बूटी से दवाई बनता है। ये तो यह सब इस कविता का क्या है, मूल भाव है। हमने एक बोन झार संग नाता झारखंडी का। चारों जुग जुगे चारों जुगे ऋषि मुनिक बोनेक बासा पंक्ति में क्या कहा गया है, क्या इसका भाव क्या है? तो हुआ ऋषि मुनि शांति मिले है, यानी कि जंगल में, वन में। हुआ नाना रकम एक चरई चुनगुनी पावाहत, हुआ फल फूल जड़ी बूटी मिला है, और ये सब है, तो इसका सब होगा भाव, ठीक है। अखन सभीन रोपा गाछ यूकलिप्टस बाढ़ी जीतो जीवने के स्टेटस, तो इस पत, इस लाइन में इस पाताए ई पताए मतलब इस लाइन में स्टेटस माने क्या है, जीवन स्तर, सामाजिक स्तर, आर्थिक स्तर, यानी कि आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग स्टैंडर्ड है वो बढ़ जाएगा, तो इसका मतलब सब ही होगा, ये सब होगा। तो दोस्तों हम लोगों ने हम लोगों ने आज जो एमसीक्यू का PART-2 है इसमें 12 कविताओं के एमसीक्यू को देखा कि कैसे एमसीक्यू पूछे जाते हैं और कैसे पूछे जा सकते हैं, और आपको यह भी बताया कि आप कविता को देखिए, आपसे सारे एमसीक्यू बनेंगे। अगला पार्ट में हम इसे पूरा कवर करेंगे और उसके बाद किसी कविता को उठाएंगे और उस कविता को डिटेल में 2-3 पार्ट में पूरा पूरा कवर कर देंगे। आप टेंशन ना लें कि बहुत कविता है, ऐसा नहीं है। 2 या 3 घंटा का तो है, एक बुक पूरा 2 या 3 घंटे का तो काम होता है। आंखी गीत 4 घंटा लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा, है ना। उसके बाद जो दामोदर कोरा है वो भी 3-4 घंटा लगेगा, और जो कोई ठेक पा-, पायदे खड़ी है वो भी 3-4 घंटा लगेगा। तो आप एक बार अच्छे से सुन लीजिएगा और दोबारा क्या कीजिएगा, उसको स्पीड में पढ़ लीजिए, कंप्यूटर देखिए, सब कुछ हम लोग यहाँ पर करवा रहे हैं, कुछ भी नहीं छोड़ा जा रहा है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और आप अपनी पढ़ाई में लगे रहें, अपनी पढ़ाई को पुख्ता करें, अपनी तैयारी को पुख्ता करें और अपना एक अधिकारी बनने का जो सपना आपने देखा है उसको पूरा करने में लग जाएं।